हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो पर। और दोस्तों आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया की तरफ से एक नया सर्कुलर जारी हुआ है और इस सर्कुलर में क्या है खास डिटेल से बात करेंगे। तो भाई ये जो सर्कुलर है इसमें बताया गया है अप्रूवल प्रोसेस फॉर 2024 और 25। तो भाई इसका थोड़ा सा मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि डी फार्मा और बी फार्मा की काउंसलिंग की प्रोसेस जो है वो काफ़ी टाइम से रुकी हुई है। अब वो रुकी इसलिए है क्योंकि भाई देखो कॉलेजेस वगैरह हैं उनके पास 2024 और 25 का जो है अप्रूवल नहीं है। अब जब कॉलेजों के पास अप्रूवल नहीं होगा तो भाई उनके पास काउंसलिंग की जो एडमिशन के थ्रू एडमिशन जाएंगे वो भी वो लोग नहीं कर पाएंगे, इसीलिए काउंसलिंग का प्रोसेस है वो रुकी हुई थी अभी तक। अब आपको बता दूं कि यहाँ पर इस नोटिस में पीसीआई ने यही बताया है कि भाई जिनके पास मान्यता नहीं है कॉलेज की 2024 और 25 की, ऐसे कॉलेज भाई मान्यता ले लो और जो काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन होंगे वो आपके पास पहुंच जाएंगे। इसमें ऐसा कुछ बताया गया है। आप लोगों को पता भी होगा कि अभी तक काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट ही नहीं हुई थी डी फार्मा और बी फार्मा की काफ़ी टाइम से, ठीक है। इतना मैंने शॉर्ट में आपको बता दिया। इसीलिए दोस्तों एडमिशन जो थे वो काउंसलिंग के थ्रू वाले एडमिशन हो ही नहीं पा रहे थे। अब आगे बात करते हैं यहाँ पर कि भाई पीसीआई ने क्या बताया। तो देखो यहाँ पर पीसीआई बोल रहा है कि it is inform that the PCI is in process of completing the approval process for 2024 और 25 एकेडमिक सेशन। यानी कि यहाँ पर पीसीआई जो है वो भाई प्रोसेस कंप्लीट करने जा रही है अप्रूवल प्रोसेस 2024 और 25 एकेडमिक सेशन के लिए। अब भाई यहाँ पर कॉलेज जो है उनको कितनी तारीख तक अपने अप्रूवल के लिए अप्लाई कर देना है और कितनी तारीख तक उन्हें अप्रूवल मिल सकता है। तो भाई यहाँ पर उन्होंने साफ साफ बोल रखा है कि 31 अक्टूबर 2024 तक जो है पीसीआई आपकी अप्रूवल प्रोसेस को कंप्लीट कर देगा। उसके बाद 30 नवंबर तक जो है भाई आपकी जो अपील और कंप्लेंट वगैरह है उनको भी देखेगा, ऐसा यहाँ पर पीसीआई ने बोल रखा है। अब मैं आपको बता दूँ ये तो हो गया भाई नोटिस की बात। अब आगे बता देता हूँ कि देखो एडमिशन का क्या सीन है। जैसे कि आपको पता है कि एडमिशन दो तरीके से होता है, एक तो डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है डी फॉर्म बी फॉर्म में, एक होता है काउंसलिंग के थ्रू, ठीक है। अब काउंसलिंग के थ्रू जिन स्टूडेंट को एडमिशन कराना था उनकी तो प्रोसेस भाई देखो रुकी हुई है क्योंकि आपके पास मान्यता नहीं है कॉलेजों के पास, तो भाई काउंसलिंग भी स्टार्ट नहीं हुई। अब ऐसे स्टूडेंट जो भाई डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं, तो भाई देखो डायरेक्ट एडमिशन तो आज भी हो रहे हैं और कॉलेजों में होते आ रहे हैं, ठीक है। अब उसमें क्या है, डायरेक्ट एडमिशन बहुत कम स्टूडेंट लेता है, जिसने भाई एग्जाम वगैरह एंट्रेंस का नहीं दिया होता वो भाई काउंसलिंग में भी फिर पार्टिसिपेट नहीं कर पाता, इसीलिए डायरेक्ट एडमिशन भी स्टूडेंट लेता है। लेकिन उम्मीद भाई यही रखा करो कि भाई काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन लो तो ज़्यादा बढ़िया है। डायरेक्ट एडमिशन हो रहे हैं, अब बच्चा अवेयर हो चुका है, स्टूडेंट अवेयर हो गया है, इसीलिए वो अब प्रेफर यही करता है कि भाई मैं एडमिशन जो है वो अपना काउंसलिंग के थ्रू लूँगा, डायरेक्ट एडमिशन इतने ज़्यादा इस टाइम नहीं होते हैं, मुझे तो इतना ज़्यादा नहीं दिखता है। तो अब स्टूडेंट अवेयर है इसीलिए वो काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन ले लेता है। दोस्तों यही रहा नोटिस में आज के, बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।